नमस्कार दो здоров got है सभी का आपके यूट्योब चैनल और यूटीए में दोस्तो आज हम इस विडियो में खेल से समण्दी जितने भी 2022 में पूरसकार दिये गहे हैं उन सभी के बारे में डिटेल में समझेंगे दोस्तो पूरसकार से समंदी जितने भी important question बन सकते हैं एक्जाम में आपके पुछा जासकते हैं उन सभी कोश्चन को इस वीडियो में कभर किया गया है इसलिए पूरा वीडियो आप एक बार जरूर देखेगा दोस्तों मैं आपको एक सुचना देना चाहूंगा कि हमारे इस यूटूब चैनल पर वीकली करेंट फिर बहुत ही बह परदान करता है तो करता है यूगा एवं खेल मंत्राल है याद रखिएगा यूगा एवं खेल मंत्राल है राष्टी पुरसकारों को खेल पुरसकारों को परदान करता है दोस्तों यहां यहां है यूगा एवं खेल मंत्री जो है वरत्वान में है वह है अनुरात सिंग ठा कि इनके दोवारा राष्टी खेल पुरसकार प्रदान कियाता है ते देते हैं राष्टपती भारत के राष्टपती जो है अपने हाथों से राष्टी खेल पुरसकार खिलाणियों को प्रदान करते हैं इस तरह से इसका आपसा नंबर 20 है नेश्ट कोचन है कि इस युनिवर् देव विश्व विद्यालय अमरित्सर को मौलाना अबुल कलाम अजाद ट्राफी 2022 दिया गया है इस तरह से इसका अप्शन नमबर यह सही हो जाएगा नेश्ट कोश्चन है वर्स 2022 का मेजर ध्यान चंद्र खेल रत्न पूरसकार किस खिलाली ने जीता है ते जीते हैं सरद कमल कौन कमल सरद कमल अचंता याद रखेगा एक टेबल टेनिस खिलाली है जो की राष्टमंडर खेल में गोल्ड मेडल भी जीते थे इसलिए इनको सरद कमल को 2022 का मेजर ध्यान चंद्र खेल रत्न पूरसकार दिया गया है आपको इमेज में आपको सरद कमल दिख रहे होंगे को चार खिलारियों को तो यहां चार खिलारियों को लाइफ टाइम के लिए जो ध्यान चंद्र पूरसकार दिया गया है उनका नाम है असुरी अंकुजी असुरी अंकुजी सी ठीक है एथलेटिक्स खिलारी है दूसरे है धर्म वीर सिंग यहाकी खिलारी है बीसी सुरेश ये कबड़ी खिलाडी है, और चौथे जो है, नीर बहादूर गुरंगा, नीर बहादूर गुरंग, ठीक है, ये पैरा एथलेटिक खिलाडी है, इन चारों खिलाडीों को 2022 में लाइफ टाइम के लिए ध्यान चेंदर पुरसकार से समानित किया गया है, इस तरह से इस कोशों को, तीन कोशों को जो है कि लाइफ टाइम काटेगरी में दोड़ाचार अवार्ड से समानित किया गया है, इस तरह से इसका अपसर नमबर सी सही हो जाएगा, तो तीन कोश कौन कौन से है, एक है दिनेश, लाड़, यह है क्रिकेट के कोश, और बीमल, घोस दूसरे ह और तीसरे है राज सिंग, एक कुस्ती के कोश है, इस तरह से इसका अपसर नमबर सी सही है, नेक्ट कोश्चन है, कोश्चन नमर सेवन है, पहला मेजर ध्यान चंदर खेल रतन पूरसकार किसे मिला था, तो पहला जो मेजर ध्यान चंदर खेल रतन पूरसकार है, वो मिला थ इसका पहले नाव राजीव गांधी खेल रतन पुरसकार था इसका नाम बदल करके मेजर ध्यांचंद्र खेल रतन पुरसकार किया गया तो जब इनको मिला था उस समय इस पुरसकार का नाम था राजीव गांधी खेल रतन पुरसकार इस तरह से इसका आपसा नमबर डी सही है नेस्ट कोश्चन है मेजर ध्यान चंदर पुरसकार की सुरुवात कब हुई थी तो याद रखियेगा मेजर ध्यान चंदर खेल रतन पुरसकार और मेजर ध्यान चंदर पुरसकार ये दोनों अलग अलग चीज़े हैं ठीक है तो मेजर ध्यान चंदर पुरसकार का सुरुवा दो में लेकिन अगर पुछा जाए कि मेजर ध्यान चंदर खेल रत्र पुरसकार का शुरुवात कब हुआ था तो 1991 बनमे में हुआ था जब शुरुवात हुआ था उसका नाम राजी उगांदी खेल रत्र पुरसकार था ये बाते आपको याद रखना है नेश कोशन है दो मेजर ध्यान चंदर खेल रत्र पुरसकार की शुरुवात हैं 25 रुपे किदा 25 रुपे ध्यान दिजिएगा मैं सभी का यादी रासी बता दे रहा हूं अगर दुलार चार पुरसकार की बात किया तो 10 रुपे रुपए मिलते हैं। ध्रोडाचार लाइफ टैम अचीवमेंट के लीए लिए अगर मिल रहा है तो 15 लाख मिलते हैं। और अर्जून पुरसकार मिलता है तो 15 लाख मिलते हैं। ठीक है? ते पुरसकार रासी है। Question number 10 है, हाकी के जादूगर किसको कहा जता है? तो हाकी का जादूगर कहा जता है मेजर ध्यान चंद्र को. मेजर ध्यान चंद्र को. इस तरह सिसका अप्शन नमबर 20 हो जाएगा. आपको इमेज में दिख रहे होगे, हाकी के बहुती बातरी खेलाडी मेजर ध्यान चंद्र, इसको हाकी का जादूगर कहा जता था. नेश कोशन है, Question number 11 है, मेजर ध्यान चंद्र को भारत के प्रतिष्ठित नागरिक संबान पद्व भूसन से कम संबानित किया गया था. तो एक किया गया था इनको 1956 में, कब किया गया था? 1956 में, इस तरह से सकाफसर नमबर एस ही हो जाएगा. नेक्ट कोश्चन है, गोल किस खिलाली की आत्म कता है, गोल जो है किस खिलाली की आत्म कता है, तो है मेजर ध्यान चंदर की, किस की मेजर ध्यान चंदर की, इस तरह से इसका आपसवर नमबर, सी सही जागा मेजर ध्यान चंदर, नेक्ट कोश्चन है, हाकी खेल में, हाकी खेल में कितने खिलाडी होते हैं तो हाकी खेल में टोटल ग्यारा खिलाडी होते हैं कितने ग्यारा खिलाडी जैसा कि किर्केट में भी होते हैं ठीक है किर्केट और हाकी में समार खिलाडी होते हैं ग्यारे ग्यारे इस तरह से इसका अपसार रंबर question number 15 है पिछले कितने वर्सों की अवधी में किसी खिलाडी द्वारा खेल के छेतर में सांदार और उतक्रिष्ट प्रदस्तन के लिए major ध्यान चेंदर खेलर तरफ पुसकार दिया जाता है तो यह दिया जाता है question number 15 है 2022 में कितने खिलाडियों को अर्जुन पुरसकार से सम्मानित किया गया है तो किया गया है टोटल 25 खिलाडियों को कितने 25 खिलाडियों को दोस्तों आपको कमेंट बास पर लिख कर बताना है कि अर्जुन पुरसकार की धनरासी पुरसकार रासी कितनी है? इस तरह से इसका अपसर नमबर 20 सही हो जागा 25 खिलाडियों को. Next question है, question number 17 है, भारत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरसकार, मेजर ध्यान चंद्र खेल रत्न पुरसकार का पुरारा नाम क्या था? देखिए, मैं पहले ही बताया हूँ, तो ए था राजियों गांधी, खेल रत्न पुरसकार, इस तरह से इसका अपसर नमबर 20 सही हो जाएगा. Next question है, खेल के छेतर में उतकरिष्ट कोचों के लिए कौन सा पुरसकार दिया जाता है? तो दिया जाता है द्रोडा चार पुरसकार, इस तरह से इसका अपसर नमबर C सही हो जाएगा, द्रोडा चार पुरसकार. Next question है, question number 19 है, 2022 में कितने कोचों को सामाने काटेगरी में द्रोडा चार अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो टोटल किया गया है चार कोचों को, कितने कोचों को, इस तरह से इसका अपसर नमबर D सही हो जाएगा. Next question है, question number 20 है, मेजर ध्यान चंदर खेल रतरपुरसकार की सुरुवाद कब हुई थी? ध्यान देजिएगा, जब शुरुवाद हुआ थो उसका नम मेजर ध्यान चंदर खेल रतरपुरसकार जही था, उसमाँ उसको राजिव गांदी खेल रतर पुरसकार के नाम से जाना ज जाता था तो इसका शुरुवात हुआ था 1952 में कब 1952 में में इस तरह से इसका आपस्वा नंबर ए सही हो जाएगा नेश्ट कोशन है विश्वनाथ आनंद को किस वर्स मेजर ध्यान चंद्र खेल रतन पुरसकार मिला था तो ए मिला था इस तरह से इसका आपस्वा नंबर ए सही है नेश्ट कोशन है कोशन में ट्वटी ट्री है अर्जुन पुरसकार की नई बीजेता रासी कितनी है तो यह 15 लाक रुपए कितना है 15 लाक रुपए इस तरह से इसका आपस्वा नंबर सही है 15 लाक रुपए नेश्ट कोशन है 2022 में मेजर ध्यान चंद्र जी की कौन सी जयनती मनाई गई है तो यह मनाई गई है 117 हुई जयनती कौन सी 117 हुई जयनती इस तरह सी स्काफसा नंबर D सही है तो दोस्तो एथा हमारा आज के खेल से समदित महत पूर पूरसकार से जितने भी important question बन सकते से सभी question को हम इस वीडियो में discussion किये है आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज comment बाक्समें जरूर लिखिएगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें और अपने दोस्तों में अधिक सधिक share करें साथ में इसी तरह के interesting और महतपूर वीडियो पारे के लिए exam tracker channel को subscribe करके bell icon को दबा ले क्योंकि हम इस channel पर ऐसे ही बहतरीट वीडियो लेकर आते रहते हैं तो दोस्तों मिलेंगे फिडियो वीडियो में तब तक के लिए जैहिन